एक October 2023 के बाद अगर आप PFMS पर अपने Data Operator ID और डाटा Approver ID से लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। अगर आप Mobile number और E-mail ID verify नहीं कर पाए हैं तब इसका सोल्यूशन आइए जानते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो Subscribe करना ना भूलें, क्योंकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हम आपके लिए लाते रहते हैं। जानकारी आपको समझ में आए, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी Share कीजिएगा जिससे उनको मदद मिल सके। PFMS के इस तरह से पोर्टल पर आने के बाद यहाँ लॉगिन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर देखेंगे उस केस में है जब आपकी Data Approver ID और Data Operator ID login नहीं हो रही है, प्रॉब्लम बता रही है क्योंकि आप Mobile number और E-mail ID verify नहीं कर पाए थे, इस वजह से। अगर ऐसा कुछ हो रहा है आपके साथ तब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो आपकी स्कूल की मेन admin id होगी जिससे आप पहले ऑपरेटर और अप्रूवर आईडी बनाए थे, वो वाली आईडी यहाँ पर लॉगिन करेंगे, user name, password, captcha code करके लॉगिन कर लेंगे। इस तरह से इसकी मेन पेज पर आ जाएंगे। आपको यहाँ नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ आपको my details के नीचे एक मास्टर्स ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यूजर्स पर टैप करके रखना है और यहाँ साइड में टच कर देंगे तो ये हट जाएगा। जब आप मोबाइल से वर्क करते हैं तब ये ऑप्शन करना पड़ता है, अगर आप कंप्यूटर लैपटॉप से वर्क करेंगे तो ऐसा कुछ नहीं होगा। उसके बाद न्यू ऑप्शन ओपन हो गया, मैनेज और ऐड न्यू, तब ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस तरह से यहाँ पर पेज ओपन होगा, क्रिएट एजेंसी यूजर। यहाँ पर देखेंगे आप अपनी दोबारा से नई operator ID और नई अप्रूवर आईडी जनरेट कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आसानी से आप वैसे ही वर्क करेगी जैसे पिछली आईडीज़ वर्क करती थी। आपकी मेन admin id एक ही रहेगी और operator ID और अप्रूवर आईडी आप चाहें तो कितनी भी बना सकते हैं। ओके, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बात और बता दें आपको, ये काम आप मंडे टू फ्राइडे सुबह 10 बजे के बाद शाम 5 बजे से पहले ही कर लीजिएगा, क्योंकि मंडे टू फ्राइडे में 5 बजे के बाद आप ये काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर टाइप ऑफ यूजर पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो सिलेक्ट वाला जो ऑप्शन है, यानी टाइप ऑफ यूजर में जो data administrator, agency data operator, agency data approver जो ऑप्शंस ओपन होते हैं वो ओपन नहीं होंगे। और दूसरी बात, सैटरडे संडे में भी ये काम करते हैं तब भी ऑप्शन ओपन नहीं होगा। तो टाइम का विशेष ध्यान रखें, मंडे टू फ्राइडे सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे से पहले। ओके, अब इस तरह से यहाँ टाइप ऑफ यूजर पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर तीन ऑप्शन ओपन होंगे। सबसे पहले आप जो भी आईडी बनाना चाहें, यहाँ पर डाटा ऑपरेटर और अप्रूवर बनानी है तो पहले मान लीजिए हमने Data Operator ID यहाँ पर डाटा ऑपरेटर चुन लिया। उसके बाद फर्स्ट नेम में जिससे आप अपने विद्यालय में ऑपरेटर बनाना चाहते हैं उसका फर्स्ट नेम, उसका लास्ट नेम, E-mail ID क्या रखना चाहते हैं वो, फ़ोन नंबर और Mobile number में दोनों में सेम Mobile number ही भर देंगे। लॉगिन आईडी में अपनी तरफ से कोई एक लॉगिन आईडी चुन लीजिएगा, कोई कैरेक्टर जैसे एग्जांपल के तौर पे ये देख सकते हैं। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा, इस तरह से आपकी आईडी बन जाएगी। ओके, और आपकी आईडी यहाँ पर शो हो जाएगी, लिख कर आ जाएगी ऊपर रेड कलर में, और आपका जो पासवर्ड आपकी मेल और Mobile number पर भेज दिया जाएगा। और आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हो तो चेंज भी कर सकते हैं। तो इसी तरह से आप अप्रूवर आईडी भी बना लीजिएगा, जैसे कि पिछले साल आपने बनाया होगा। तब कहने का मतलब ये है ओवरऑल आप फिर से ऑपरेटर और अप्रूवर आईडी बना सकते हैं।